Hello everyone, welcome to KNOWLEDGE PLUS। इस वीडियो में हम जुलाई महीने के current affairs को रिवाइज करने जा रहे हैं, है ना। जुलाई महीने के current affairs को रिवाइज करने जा रहे हैं, जो मेनली फोकस होगा upsc एग्जाम के लिए। और ये जुलाई का हमारा सेकंड वीडियो है, जुलाई महीने का ये मेरा सेकंड वीडियो है। तो आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। यदि फर्स्ट वीडियो आप नहीं देखें current affairs revision का तो ज़रूर देखें। ये हमारा हैंड रिटन नोट है, इसी मतलब कि जो भी हमको इंपॉर्टेंट लगा इसमें लिखे और इसी से आज हम लोग रिवाइज करने जा रहे हैं। तो <clears throat> सबसे पहले हम लोग ग्लोबल फुटप्रिंट नेटवर्क के बारे में पढ़ने जा रहे हैं। ग्लोबल फुटप्रिंट नेटवर्क क्या है? तो एक इंटरनेशनल नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है जिसको 2003 में बनाया गया था। एक इंटरनेशनल नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है जिसको 2003 में बनाया गया था, ठीक है। To help end ecological overshoot by making ecological ecological limit central to decision making. तो इसका काम क्या है ग्लोबल फुटप्रिंट नेटवर्क का? तो इकोलॉजिकल ओवरशूट को बंद करना, इकोलॉजिकल ओवरशूट को अंत, अंत करना। इकोलॉजिकल ओवरशूट क्या होता है? तो जैसे देखिए हमारे पास जो भी मिनरल है, तो ऐसा माना जाता है कि अर्थ जो है ए, मतलब उसके पास एक लिमिटेड रिसोर्स है, तो एक साल में हमको कितना खर्च करना। जैसे आप मान के चलिए कि यदि आपको घर से पैसा मिलता है तो महीना में आपको पाँच हज़ार रुपया मान लीजिए कि मिलता है, तो पाँच हज़ार रुपये एक मंथ का है। और आप यदि उसको पंद्रह दिन या बीस दिन के अंदर ख़त्म कर दिए तो बाकी का जो दस दिन हो गया है ना, तो इसी को ओवरशूट बोलते हैं। यानी कि आपको जो एक साल के लिए मिला था उसको आप पाँच महीने में ही ख़त्म कर दिए, उसको आप छः महीने में ही ख़त्म कर दिए। तो आजकल ऐसा ही होता है, अर्थ का, अर्थ पे जितना रिसोर्सेज हमको एक साल के लिए मिलता है तो एक साल के लिए जो मिलता है उसको हम लोग अगस्त सितंबर आते आते ही ख़त्म कर देते हैं। आप गूगल पे सर्च कीजिएगा earth overshoot day, earth overshoot day, ठीक है। तो अर्थ ओवरशूट डे उस दिन मनाया जाता है, हर साल चेंज होता है इसका डेट। अर्थ ओवरशूट डे उस दिन मनाया जाता है जिस दिन एक साल का कोटा हम लोग ख़त्म कर देते हैं, ठीक है। जैसे मान लीजिए कि अर्थ ओवरशूट डे तीस सितंबर को है, तो इसका कहने का मतलब हुआ कि हमको जो एक साल के लिए मिला था तो हम लोग फर्स्ट जनवरी से तीस सितंबर तक ही ख़त्म कर दिए, मतलब नौ महीने में ही ख़त्म कर दिए। बाकी का जो तीन महीना है हम लोग अगले वाले साल से खर्च कर रहे हैं। जैसे गांधी जी के द्वारा बोला गया था ना कि अर्थ पे हर चीज़ है, ए, मतलब कि ज़रूरत पूरा करने के लिए हर चीज़ है, ग्रीड पूरा करने के लिए नहीं है, लालच पूरा करने के लिए नहीं है। या फिर ऐसे बोल सकते हैं कि धीरे धीरे इतना कुछ हो गया है कि मतलब इतना पॉपुलेशन और इतना हम लोग का ज़रूरत बढ़ जाएगा कि दो अर्थ का ज़रूरत पड़ेगा, फिर तीन अर्थ का ज़रूरत पड़ेगा, मतलब कि अर्थ पे जितना रिसोर्सेज है ऐसा ऐसा एक और अर्थ की ज़रूरत पड़ने लगेगा। तो ओवरशूट का मतलब ये होता है कि एक साल के लिए जो आपको अर्थ दी थी कि आपको एक साल में इतना खर्च करना है, इतना रिसोर्सेज मेरे पास है और इसको एक साल में तुम खर्च करो, तो हम लोग उसको सितंबर तक ही या फिर अगस्त तक ही ख़त्म कर दिए, तो उसको ओवरशूट बोलते हैं। तो आप सर्च कीजिएगा कि अर्थ ओवरशूट डे कब मनाया गया, दो हज़ार उन्नीस में कब था और दो हज़ार बीस में कब होगा, है ना, क्योंकि अभी तो मई ही चल रहा है, ये अधिकांशतः अगस्त के मंथ के आसपास होता है और हर साल ये घटते जा रहा है, है ना। इसका मतलब कि हम लोग रिसोर्सेज को और फास्टली यूज कर रहे हैं। तो ये ग्लोबल फुटप्रिंट नेटवर्क का यही है कि अर्थ के ओवरशूट को रोकना, ठीक है। अर्थ ओवरशूट डे इसी के द्वारा बनाया जाता है। और इकोलॉजिकल फुटप्रिंट जो होता है, ये हम लोग का इकोलॉजिकल फुटप्रिंट है, जैसे हम लोग सांस लेते हैं तो कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ रहे हैं, गाड़ी चलाते हैं, पेट्रोल को कंज्यूम कर रहे हैं, डिफरेंट तरह के अर्थ को, अर्थ का जो रिसोर्स उसको कंज्यूम कर रहे हैं, तो उसको हम लोग इकोलॉजिकल फुटप्रिंट बोलते हैं। तो उसको मेजर किया जाता है ग्लोबल हेक्टेयर में, इसको शॉर्ट में लिखा था जी एच ए, ठीक है। ग्लोबल हेक्टेयर उसका यूनिट होता है इकोलॉजिकल फुटप्रिंट का, जिसको शॉर्ट में हम लोग जी एच ए लिखते हैं, ठीक है। तो ग्लोबल फुटप्रिंट नेटवर्क क्या है कि नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है, inter inter government international non profit organisation है, 2003 में बनाया गया था और अर्थ ओवरशूट के बारे में बताता है। नेक्स्ट है इंड स्पेस एक्स, यानी कि इंडिया स्पेस एक्सरसाइज, ये जुलाई 2019 में किया गया था और इंडिया की तरफ से पहला स्पेस वारफेयर एक्सरसाइज था, ठीक है। और इसका काम क्या था, तो चाइना का जो ग्रोइंग इन्फ्लुएंस है स्पेस में उसको काउंटर करना और अपना जो संपत्ति है स्पेस में, जैसे हमारा सैटेलाइट है, ठीक है, उसको प्रोटेक्ट करना। एंट्रिक्स क्या है, तो एंट्रिक्स इसरो का कॉमर्शियल विंग है। एंट्रिक्स यानी कि हम लोग अंतरिक्ष बोल सकते हैं, उसी को थोड़ा सा मॉडिफाई करके एंट्रिक्स नाम रखा गया है। तो इसरो का कॉमर्शियल विंग है, जैसे इसरो सैटेलाइट लॉन्च करता है दूसरे कंट्री का, यहाँ तक कि यूएसए और यूके का भी सैटेलाइट आजकल हम लोग लॉन्च कर रहे हैं, एक साथ में 102 सैटेलाइट लॉन्च कर देते हैं, है ना, जो दुनिया में सबसे हाईएस्ट है। तो इसरो का जो कॉमर्शियल आर्म है, यानी कि जो दूसरे कंट्री से डील करेगा कि सैटेलाइट कितने में लॉन्च करेंगे, जो भी डील करेगा, उसको एंट्रिक्स बोला गया है, इसरो के तहत है। लेकिन याद रखिएगा इसरो के अंदर तो है, कॉमर्शियल आर्म है इसरो का, ये टेक्निकली इसरो के अंदर है, लेकिन डिपार्टमेंट ऑफ स्पेस के अंदर आता है। इसका हेडक्वार्टर बेंगलुरु में है और इसका हंड्रेड परसेंट मालिक अभी गवर्नमेंट है, ठीक है। तो एंट्रिक्स एक प्राइवेट एक कंपनी है ऐसा बोल सकते हैं, जिसका मालिक अभी गवर्नमेंट है, बेंगलुरु में हेडक्वार्टर है, डिपार्टमेंट ऑफ स्पेस के अंदर आता है, इसरो का कॉमर्शियल आर्म है। ईएसए क्या है, तो यूरोपियन स्पेस एजेंसी का मिशन है। ईएसए यानी यूरोपियन स्पेस एजेंसी, जैसे इंडिया का इसरो है उसी तरह से यूरोप का एक कंबाइंड है यूरोपियन स्पेस एजेंसी, उसका एक मिशन है clear space one. Clear space one किसका मिशन है, यूएसए का, ईएसए का है, यूरोपियन स्पेस एजेंसी का है। और ये पहला ऐसा स्पेस मिशन होगा जो किस बात पे फोकस करेगा, तो अंतरिक्ष में जो डेब्रिज बने हुए हैं, डेब्रिज कहने का मतलब कि जैसे सैटेलाइट छोड़ा गया, और सैटेलाइट का एक लाइफ होता है दस साल बीस साल, तो दस साल के बाद भी तो सैटेलाइट रोटेट कर ही रहा है ना, तो अंतरिक्ष का जो कचरा वहाँ पे जो गंदगी हो गया है, ठीक है, स्पेस में जो कूड़ा कचरा वहाँ जमा हो गया है, उसको साफ़ करने के पर्पज़ से clear space one mission launch किया जाएगा। और ये लॉन्च किया जाएगा वो 2025 में, अभी लॉन्च किया गया नहीं है, याद रखिएगा 2025 में लॉन्च किया जाएगा यूरोपियन स्पेस एजेंसी के द्वारा, और पहला ऐसा मिशन होगा जो स्पेस को साफ़ करने के लिए लॉन्च किया जाएगा, ठीक है। यहाँ पे दो तीन लाइन उस समय चर्चा था, तो मेडिसिन लाइन किसको बोलते हैं, तो फोर्टी नाइन्थ पैरेलल लाइन जो है, जो यूएसए और कनाडा के बीच में बाउंड्री बनाता है, उसको मेडिसिन लाइन बोलते हैं। मैगिनोट लाइन किसको बोलते हैं, तो फ्रांस और जर्मनी के बीच में मैगिनोट लाइन है। एक्चुअली मेडिसिन लाइन उस समय न्यूज़ में था, इसलिए इसको बताना था। फोर्टी नाइन्थ पैरेलल को हम लोग मेडिसिन लाइन बोलते हैं, जो फोर्टी यूएसए और कनाडा के बीच में।
नेक्स्ट जल शक्ति अभियान के बारे में, द टाइम बाउंड, तो जल शक्ति अभियान क्या है, तो time bound mission water mode, mission mode water conservation campaign by department of drinking water and sanitation ministry of Jal Shakti. तो मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति जो नया नया मिनिस्ट्री अभी बना है इसी साल, इसके मिनिस्टर है गजेंद्र सिंह शेखावत, ठीक है। तो department of drinking water and sanitation के तहत, मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति के तहत एक डिपार्टमेंट है, department of drinking water and sanitation. इसके द्वारा एक कैंपेन लॉन्च किया गया, किस लिए, तो एक टाइम बाउंड कैंपेन है पानी को कंजर्व करने के लिए। टाइम बाउंड कैंपेन है मतलब एक लिमिट समय के लिए कैंपेन स्टार्ट होता है, ठीक है। तो इसके बारे में और देख लेते हैं। तो इसका फर्स्ट फेज जो चालू होता है, चालू होता है एक जुलाई से लेकर पंद्रह सितंबर तक। इसका जो फर्स्ट फेज है एक जुलाई से पंद्रह सितंबर तक चालू होता है और फेज सेकंड फर्स्ट अक्टूबर से लेकर तीस नवंबर तक चालू होता है। तो सेकंड फेज कहाँ कहाँ चालू होता है, तो आंध्र प्रदेश, कर्नाटका, पुडुचेरी और तमिलनाडु में। और फर्स्ट फेज पूरे इंडिया में चालू होता है, मतलब कि जहाँ पे जुलाई के महीने में बारिश होता है, क्योंकि आपको जानते होंगे कि लास्ट साउथ जो इंडिया, साउथ इंडिया में अक्टूबर नवंबर में बारिश होता है, इसलिए सेकंड फेज जो है फर्स्ट अक्टूबर से तीस नवंबर तक चालू किया जाता है। और फर्स्ट फेज जो है ऑल ओवर इंडिया चालू किया जाता है फर्स्ट जुलाई से लेकर फिफ्टीन सितंबर तक। इसके तहत पानी के पांच काम किया जाता है, क्या क्या, तो water conservation and R W H यानी कि rain water harvesting, renovation of tank या वाटर बॉडी, जो भी पुराने वाटर बॉडी थे जैसे गांव में तालाब वगैरह जो भर गया था या फिर उस पर इंक्रोचमेंट हो गया था, अतिक्रमण हो गया था, उसको साफ करना, रिनोवेट करना, reuse and recharge structures, watershed development और इंटेंसिव एफोरेस्टेशन। तो ये पांच इसके इंटरवेंशन एरिया है। कौन कौन है, water conservation and R W H and rain water harvesting, renovation of tank, reuse and recharge structure, watershed development और इंटेंसिव एफोरेस्टेशन, यानी कि गहन एफोरेस्टेशन करना, ज़्यादा मात्रा में पेड़ लगाना। नेक्स्ट है जेई के बारे में। जेई यानी कि जापानीज इन्सेफेलाइटिस, ये वायरस के कारण होता है, मॉस्किटो इसके कैरियर हैं इसके वायरस के। तो इस वायरस के नेचुरल कैरियर जो है मॉस्किटो है। और इस वायरस का जो जीनस है वो सेम जीनस का है जो dengue, yellow fever, West Nile fever, ये सब जिस वायरस के कारण होता है उसी के जैसा इस वायरस का भी जीनस है जो जिसके कारण से जेई होता है। मेनली इन यंग चिल्ड्रन, ये वायरस जो है मेनली यंग चिल्ड्रन को इन्फेक्ट करता है। टेम्परेट एरिया में, जो टेम्परेट एरिया है वहाँ पे वार्म सीजन में वायरस फैलता है और ट्रॉपिक और सब ट्रॉपिक एरिया में पूरे साल फैलता है, ठीक है। इसका कोई वैक्सीन नहीं, मतलब कि इफेक्टिव वैक्सीन अवेलेबल है, safe and effective vaccine are available. National immunisation scheme जो इंडिया का है उसके तहत इसको कवर किया गया, यानी कि इसका वैक्सीन हर किसी को लगाया जाता है नेशनल इम्यूनाइजेशन स्कीम के तहत, ठीक है। और टेम्परेट एरिया में वार्म सीजन में फैलता है और ट्रॉपिक और सब ट्रॉपिक एरिया में सालों भर फैलता है। वायरस के कारण होता है और मॉस्किटो इसके कैरियर है, ठीक है।
नेक्स्ट न्यूज है खर्ची पूजा के बारे में। त्रिपुरा में सेलिब्रेट किया जाता है। खर्ची को दो पार्ट में बांटिए तो खया मतलब अर्थ होता है और पूजा यानी कि वर्शिप, तो अर्थ की वर्शिप किया जाता है खर्ची पूजा में। इसको चतुर्दश या चौदह देवता पूजा भी बोला जाता है, चतुर्दश या चौदह देवता पूजा। ये जुलाई के महीने में होता है और लगभग एक सप्ताह तक चलता है। इसमें चौदह देवता और अर्थ का पूजा किया जाता है और एनिमल का सेक्रीफाइस किया जाता है इसमें, ठीक है, जानवर को <clears throat> बलि दी जाती है। नेक्स्ट एमपीआई के बारे में। एमपीआई का मतलब क्या होता है? Multi dimensional poverty index, multi dimensional poverty index, ठीक है, जो मतलब एक जैसे एक से ज़्यादा तरीके से गरीब है उसको हम लोग एमपीआई बोलते हैं। ये रिलीज किसके किया जाता है? तो ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट ऑफिस के द्वारा इसको रिलीज किया जाता है। तो एमपीआई रिलीज किया जाता है ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट ऑफिस के द्वारा। ये जो है प्रोड्यूस किया जाता है यूएनडीपी, ऑक्सफोर्ड पॉवर्टी और एचडीआई, ये तीनों के द्वारा इसको पब्लिश किया जाता है, सॉरी प्रोड्यूस किया जाता है, रिलीज किया जाता है ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट ऑफिस के द्वारा। इसमें तीन डायमेंशन है, कौन कौन है? Health, education and standard of living, और दस इंडिकेटर हैं। इसके तीन डायमेंशन है और तीनों डायमेंशन मिला करके दस इंडिकेटर हैं। दस इंडिकेटर कौन कौन है ये देखते हैं। तो एजुकेशन के यहाँ पे nutrition, child mortality, year of schooling, school attendance, ठीक है, ये चार हो गया जैसे हम लोग यहाँ पढ़े थे ना। तीन डायमेंशन है कौन कौन? Health, education and standard of living. तो हेल्थ के तरफ से कौन कौन है? न्यूट्रिशन और चाइल्ड मोर्टेलिटी। एजुकेशन की तरफ से year of schooling, school attendance, और स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग की तरफ से छः है, cooking fuel, sanitation, drinking water, electricity, housing और एसेट। इन दसों इंडिकेटर के आधार पे एक मल्टी डायमेंशनल प्रॉपर्टी पॉवर्टी इंडेक्स निकाला जाता है। जैसे इसको आम भाषा में ऐसे समझिए कि जैसे कोई आदमी मान लीजिए गरीब है, वो कम कमाता है, उसका महीना का सौ रुपया मतलब कि डेली का सौ रुपया ही इनकम है, इसके अलावा वो तो गरीब है ही, तो वो तो पॉवर्टी में है ही। मान लीजिए इसके अलावा वो विकलांग भी है, इसके अलावा उसके पास घर भी नहीं है, ठीक है, इसके अलावा वो पढ़ा लिखा भी नहीं है, ठीक है, इसके अलावा उसको ड्रिंकिंग वाटर का फैसिलिटी नहीं है, तो multi poverty multi dimensional poverty हो गया। या फिर मान लीजिए कोई आदमी अच्छा ही कमाता है, मान लीजिए कोई पाँच सौ रुपया डेली कमाता है, ठीक है, पाँच सौ डेली कमाता है, ये बी पी एल के अंदर नहीं आता है, मान लीजिए बी पी एल के अंदर नहीं आता है, ठीक है, हम ऐसे ही मतलब कि एग्जाम्पल के तौर पर समझने के लिए ले रहे हैं। उसके बाद मान लीजिए कि इसके पास रहने के लिए घर नहीं है, इसको ड्रिंकिंग वाटर का फैसिलिटी ठीक नहीं है, तो फिर भी एक गरीब ही है ना एक तरीके से, ठीक है। तो गरीबी को दूसरे तरीके से देखने का ये नज़रिया है, मतलब कि दूसरे नज़रिया से यहाँ पे देखा जा रहा है दस इंडिकेटर के आधार पर। कौन कौन? Nutrition, child mortality, year of schooling, school attendance, cooking fuel, sanitation, drinking water, electricity, housing, asset, ये सब के आधार पर देखा जा रहा है। तो दस इंडिकेटर के आधार पर और तीन डायमेंशन के आधार पर तय किया जाता है मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी।
<coughs> 2020 में क्या क्या फाइंडिंग आया है, तो 83% जो मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी है साउथ एशिया और सब सहारन अफ्रीका में है, 67% मिडिल इनकम वाले कंट्रीज में है, 85% जो एम पी आई है multi dimensional property poverty rural area में है, और 46% सीवियर पॉवर्टी के कगार पे है। मतलब कि जितने भी एम पी आई के अंदर है उसमें से 46% ऐसे हैं जो सीवियर पॉवर्टी है, उसमें से 85% रूरल एरिया में रहते हैं, 63% एम पी आई वाले मिडिल इनकम कंट्रीज में रहते हैं। इंडिया की बात किया जाए तो 27.9% मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी के अंदर है, 27%, और 19.3 जो है वल्नरेबल है, मतलब कि एम पी आई की तरफ बढ़ रहे हैं, ठीक है। नेक्स्ट है ओसाका ट्रैक के बारे में। ओसाका ट्रैक क्या है, इसको अडॉप्ट किया था 2019 में, जी ट्वेंटी जो समिट हुआ था वहाँ पे अडॉप्ट किया गया था। और <clears throat> एक फ्रेमवर्क सेट करता है, framework to set international rule enabling the free movement of data across border. तो डाटा को एक बॉर्डर से दूसरे बॉर्डर तक जाने के लिए, जैसे सामान को, अ, जाने के लिए डब्ल्यू टी ओ का है ना, गुड्स को जाने के लिए, उसी तरह से डाटा को ट्रेवल करने के लिए एक बॉर्डर से दूसरे बॉर्डर तक, उसके लिए रूल सेटअप करता है, ठीक है। Based on digital economy, digital economy based है क्योंकि डाटा का ट्रांसफर का बात किया जा रहा है। डाटा मतलब कि हम लोग नेट पे डलवाते हैं वो नहीं, बल्कि यहाँ का डेमोग्रेटिव, जैसे हम लोग फेसबुक पे लॉगिन करते हैं या फिर फेसबुक पे अकाउंट बनाते हैं तो हम लोग का डेट ऑफ बर्थ मांगा जाता है, नाम पूछा जाता है, है ना, कहाँ के रहने वाले हैं सब पूछा जाता है, ईमेल आईडी पूछा जाता है, तो वैसा डाटा है, ठीक है, उसका ट्रांसफ़र हो एक कंट्री से दूसरे कंट्री तक विदाउट बॉर्डर, फ्री मूवमेंट हो, उसके लिए रूल सेट करना था। 2019 में जी ट्वेंटी समिट में हुआ था, ओसाका ट्रैक जिसको बोलते हैं। इसमें 24 सिग्नेटरीज हैं, 24 कंट्री। इंडिया इसमें सिग्नेटरीज नहीं है, पार्टिसिपेट ही नहीं किया था। इसका जो सेशन हुआ था, इसका जो मीटिंग हुआ था, उसमें इंडिया पार्टिसिपेट ही नहीं किया था, ठीक है, क्योंकि इंडिया डाटा ट्रांसफर के ऊपर कंसर्न था। इसका कहना था कि ऐसा नहीं होना चाहिए, डाटा लोकलाइजेशन को सपोर्ट करता है इंडिया के अंदर, ठीक है। इंडिया जो है डाटा लोकलाइजेशन को सपोर्ट करता है। और इजिप्ट, इंडोनेशिया और साउथ अफ्रीका तीन ऐसे कंट्री थे जो सेशन तो अटेंड किए थे, मतलब मीटिंग में तो गए थे, लेकिन वोटिंग के समय एब्सटेन कर गए, ठीक है। तो 24 सिग्नेटरीज थे इसके, किस चीज़ पे बेस्ड है हम लोग यहाँ पे ओसाका ट्रैक के बारे में। ओसाका जापान का एक शहर है। आउटर स्पेस ट्रीटी, उसके बारे में पढ़ते हैं तो 1967 का ट्रीटी है और इसका काम क्या है, तो to govern the activities of state in the exploration and use of outer space including the moon and other celestial bodies, ठीक है। <clears throat> इसका काम क्या है तो ये पता करना या ये निगरानी करना कि जो स्टेट है, स्टेट यानी कि कंट्री, जो डिफरेंट कंट्री है, मून को एक्सप्लोर करने में या फिर स्पेस को एक्सप्लोर करने में कौन-कौन सा, ए, तरीका अपना रही है, ये सब उसको देखना, मतलब कि दूसरे कंट्री की एक्टिविटी को मॉनिटर करना। आउटर स्पेस ट्रीटी का क्या मकसद है, तो डिफरेंट कंट्री की एक्टिविटी को मॉनिटर करना कि आउटर स्पेस में या फिर मून पे या फिर कोई भी सेलेस्टियल बॉडी पे क्या काम किया जा रहा है। तो क्वेश्चन ऐसे पूछा जा सकता है कि आउटर स्पेस ट्रीटी में मून को शामिल नहीं किया गया है या फिर सिर्फ ऐसे, ए, बॉडी को शामिल किया गया जो अर्थ से दिखाई देते हैं, है ना। तो इस तरीके से पूछा जा सकता है क्वेश्चन। तो याद रखिए कोई भी सेलेस्टियल बॉडी, ठीक है, मून भी और स्पेस भी। इसमें 10 प्रिंसिपल है, इट इंक्लूड 10 प्रिंसिपल।
इसका आर्टिकल वन कहता है कि the exploration and use of outer space including the moon. इसका आर्टिकल वन में कहा गया है कि आउटर स्पेस का यूज करना या एक्सप्लोर करना मून को इंक्लूडिंग या फिर अदर सेलेस्टियल बॉडीज, हर एक सेलेस्टियल बॉडी को shall be carried out for the benefit and in the interest of all country. तो जो भी होगा वो सारे कंट्री के बेनिफिट में होगा, सारे कंट्री के इंटरेस्ट में होगा, irrespective of their degree of economic and scientific development. भले वो कंट्री कितना भी कम या ज़्यादा इकोनॉमिक डेवलप हो या साइंटिफिक डेवलप हो या फिर कितना कम एरिया हो, ठीक है, ये पूरे मैनकाइंड के लिए देखा जाएगा, ठीक है। तो मतलब कि आर्टिकल वन क्या कहता है कि आउटर स्पेस में जो भी एक्सप्लोरेशन करेगा कोई भी कंट्री, वो ऐसा होना चाहिए कि सारे कंट्री को उससे लाभ हो, पूरे मैनकाइंड को उससे लाभ हो, ठीक है। आर्टिकल फोर में मिलिट्री बेस बनाने से मना किया गया है कि स्पेस में कोई भी मिलिट्री बेस नहीं बनाया जा सकता, ठीक है। तो ये था आउटर स्पेस ट्रीटी के बारे में जो 1967 में हुआ था। नेक्स्ट टॉपिक है प्लूनेट। प्लूनेट क्या होता है? तो it is the moon of exoplanet that broke away from other sorry from their own orbit and act like a planet. तो एक्चुअली होता है कि एक्सोप्लेनेट किसको बोलते हैं? जो हमारे सोलर सिस्टम से बाहर का जो प्लेनेट है, मतलब दूसरे स्टार का जो प्लेनेट है। तो मान लीजिए कोई प्लेनेट से कोई हिस्सा टूट गया, ठीक है। <coughs> प्लेनेट क्या है, जैसे ये दूसरा स्टार है, उसका एक सेट यहाँ पे रोटेट कर रहा है प्लेनेट, और इसका एक मून है। ये मून यदि अपना ऑर्बिट से भटक गया, ठीक है, that broke away from their own orbit, ये अपने ऑर्बिट से हट भटक गया, अपने ऑर्बिट को तोड़ के दूसरे जगह निकल गया और वो अनदर प्लेनेट की तरह वर्क करने लगा, ठीक है। तो जैसे स्टार था, ऐसे मान लीजिए ये स्टार, स्टार है और यहाँ प्लेनेट रोटेट कर रहा है, प्लेनेट के चारों तरफ मून, उसका मून रोटेट कर रहा है। मून यदि अपना रास्ता भटक करके इसी के चारों तरफ रोटेट करने लगा, ठीक है। ऐसा मान मान लीजिए कि अभी हम लोग का जो मून है, चाँद, अर्थ को ना रोटेट करके अपना रास्ता भटक जाए और सन को रोटेट करने लगे, ठीक है, तो उसको हम लोग प्लूनेट बोलते हैं। तो ऐसा मून, ठीक है, या फिर ऐसा कोई सैटेलाइट एक्सोप्लेनेट का, ठीक है, जो अपना ऑर्बिट को तोड़ करके प्लेनेट की तरह बिहेव करता है, उसको प्लूनेट बोलते हैं। इसका नेमिंग कौन किया इस तरीके से? तो named by international team of astronomer, एक इंटरनेशनल टीम एस्ट्रोनॉमर का, उसका एक रिसर्च पेपर पब्लिश हुआ था, मंथली पब्लिश हुआ था रॉयल एस्ट्रोनॉट सोसाइटी, ठीक है, तो उसमें इसका नाम बताया गया था। टाइगर सेंसस के बारे में पढ़ते हैं, 2018 में टाइगर सेंसस हुआ था, डाटा उसका अवेलेबल करेगा 2019 में। उसके तहत इंडिया के 20 स्टेट में टाइगर है, 20 स्टेट में टाइगर है, दो हज़ार नौ सौ सड़सठ टाइगर टोटल मिला के है। इंडिया में 33% राइज हुआ है टाइगर में पिछले साल के मुकाबले, मतलब पिछले सेंसस 2014 के मुकाबले। और हाईएस्ट राइज है अभी तक का 33% राइज हुआ है, 6% पर एनम के हिसाब से राइज हो रहा है। एमपी में सबसे ज़्यादा है टाइगर का संख्या है, सबसे ज़्यादा टाइगर कहाँ है? एमपी में है, 308 पहले था, 308 से डायरेक्ट 526 हो गया, ठीक है, आप देख सकते हैं। और डिक्लाइन कहाँ का हुआ है? तो छत्तीसगढ़ में, उड़ीसा में, मिजोरम में डिक्लाइन हुआ है। तो टाइगर की संख्या ये तीनों स्टेट में घटा है, कहाँ कहाँ? छत्तीसगढ़, मिजोरम और उड़ीसा में, छत्तीसगढ़, मिजोरम, उड़ीसा में। महाराष्ट्र में सबसे ज़्यादा टाइगर है 526, और नामेरी और पक्के नेशनल पार्क में भी टाइगर का पॉपुलेशन कम हुआ है। तो दो नेशनल पार्क में भी डिक्लाइन हुआ है। कहाँ कहाँ? नामेरी और पक्के नेशनल पार्क में डिक्लाइन हुआ है, याद रखिए कम गया है संख्या, ठीक है। छत्तीसगढ़, उड़ीसा और मिजोरम में भी संख्या कम गया है, मध्य प्रदेश में सबसे ज़्यादा है। इंडिया में टोटल 2967 है, 2967। पिछले साल के मुकाबले 33% राइज हुआ, 6% पर एनम के हिसाब से राइज हो रहा है। और 20 स्टेट में टाइगर पहुंच गया, मतलब 20 स्टेट में टाइगर रहता है, कहने मतलब ये है। इसके अलावा बक्सा, पलामू और दम्पा तीन जगह जो है टाइगर था ही नहीं, मतलब तीन नेशनल पार्क में टाइगर है ही नहीं, बक्सा, दम्पा और पलामू। एमपी में सबसे ज़्यादा है 526, उसके बाद आता है उत्तराखंड में 524, मात्र दो से ज़्यादा एमपी टॉप पे है, ठीक है। और उत्तराखंड में 442 टाइगर है। टाइगर सेंसस करता कौन? तो एनटीसीए के द्वारा करवाया जाता है। तो एनटीसीए का स्टैट्यूटरी बॉडी है। एनटीसीए कैसा है? तो 2005 में उसको बनाया गया था, स्टैट्यूटरी बॉडी है। इसके चेयरमैन होते हैं जो हम लोग हमारे पर्यावरण मंत्री होते हैं, वो इसके चेयरमैन होते हैं। नेक्स्ट है वर्ल्ड एनर्जी आउटलुक के बारे में। तो आईईए के द्वारा लॉन्च किया जाता है। आईईए मतलब international energy agency. Annually launch किया जाता है। <coughs> एक ऑटोनॉमस इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है, ठीक है। ओईसीडी के अंदर, ओईसीडी के फ्रेमवर्क के अंदर एक इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है आईईए। इसके 30 मेंबर है और इसके 8 एसोसिएशन मेंबर है, 30 मेंबर और 8 एसोसिएशन मेंबर है। इंडिया मेंबर नहीं है बल्कि एसोसिएशन मेंबर है, ठीक है। आइए नेक्स्ट देखते हैं, automated facial recognition system AFRS, ठीक है। ऑटोमेटेड फेसिकल फेशियल रिकॉग्निशन सिस्टम ये क्या है? तो ऑटोमेटिकली आइडेंटिफाई करने के लिए बनाया गया किसी भी पर्सन को उसके डिजिटल इमेज के आधार पे, स्केच के आधार पे, वीडियो फ्रेम के आधार पे। तो इसका यूज कहाँ किया जा रहा है? मतलब कि सेंट्रलाइज्ड वेब एप्लीकेशन है, hosted by N C R B. A F R S जो है किसके द्वारा चालू किया गया है? तो सेंट्रलाइज्ड वेब एप्लीकेशन है जो एन सी आर बी के द्वारा होस्ट किया गया। एन सी आर बी का जो डाटा सेंटर उसके द्वारा होस्ट किया गया, जो एम एच ए के अंदर आता है। और इसका यूज कहाँ कर सकते हैं हम लोग? तो क्रिमिनल आइडेंटिफिकेशन में, verification identification of missing children and unidentified dead bodies, तो ये सब में इसका हम लोग यूज कर सकते हैं, ठीक है। तो ये एफ आर एस के तहत हर किसी का एक डिजिटल इमेज रखा जाएगा वीडियो फ्रेम में या फिर स्केच में, ठीक है। ऑटोमेटेड फेशियल रिकॉग्निशन सिस्टम, इसी से पता चल रहा है कि फेशियली रिकॉग्नाइज करना, जैसे एयरपोर्ट पे इसको लगा दिया जाएगा और कोई भी वांटेड पर्सन यदि वहाँ से पास करेगा तो फेशियली रिकॉग्नाइज कर लिया जाएगा, इस तरीके का सिस्टम है ना। इसका डाटाबेस कौन, तो एन सी आर बी के तहत जो एम, एम एच ए में मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के अंदर एन सी आर बी आता है, नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो, उसके द्वारा इसको होस्ट किया जा रहा है। एक सेंट्रलाइज्ड वेब एप्लीकेशन है। इसका यूज कहाँ कहाँ कर सकते हैं हम अभी पढ़ें। ब्लैक गोल्ड के बारे में पढ़ लेते हैं। तो डिस्कवर किया गया टी I F R के द्वारा, यानी कि Tata institute of fundamental research, ये मुंबई में है, तो उसके द्वारा ब्लैक गोल्ड को डिस्कवर किया गया। एक्चुअली ब्लैक गोल्ड क्या है? तो ब्लैक कलर का गोल्ड नहीं है, ऐसा नहीं मान लीजिए, एक गोल्ड नैनो पार्टिकल के द्वारा बनाया गया है, है ना। Gold nano particle by varying inter space, by varying inter particle distance. तो पार्टिकल के अंदर जैसे हर एक सब्सटेंस के पार्टिकल जो होता है उसके बीच में कुछ डिस्टेंस होता है। सॉलिड में डिस्टेंस कम होता है, लिक्विड में ज़्यादा होता है, गैस में बहुत ज़्यादा होता है। वो क्लास सिक्स सेवन में पढ़े होंगे आप लोग ये सब मैटर में।
तो उसके बीच के स्पेस को वेरी किया जाता है, मतलब एक जैसा नहीं रखा जाता है, एक आर्टिफिशियली बनाया गया ऐसा बोल सकते हैं। इसका यूज कहाँ किया जा, किया जाता है, तो harnessing solar energy, solar energy को हार्नेस करने में, सोलर मतलब सोलर प्लेट में इसका यूज किया जा सकता है। सी ओ टू को मीथेन में बदलने में इसका यूज किया जाता है, C O two to methane at atmosphere atmospheric pressure and temperature using solar energy. तो सोलर एनर्जी का यूज करते हुए एटमॉस्फेरिक टेम्परेचर और प्रेशर पे सी ओ टू से मीथेन में चेंज कर सकते हैं इसके द्वारा, ब्लैक गोल्ड के द्वारा। एक नैनो हीटर की तरह वर्क करेगा, नैनो हीटर की तरह वर्क करेगा और इसका काम क्या होगा, तो convert sea water to potable water, ठीक है। ये सी वाटर को पोटेबल वाटर में भी कन्वर्ट कर सकते हैं इसके मदद से। तो ये काफ़ी काम का चीज़ है। किसके द्वारा डिस्कवर किया गया, टी I F R यानी कि Tata Institute of Fundamental Research Bombay के द्वारा, ठीक है। तो ये था ब्लैक गोल्ड के बारे में। नेक्स्ट यहाँ पे पढ़ते हैं consumer protection act nine two thousand nineteen. Consumer protection act 2019 के तहत क्या है, तो उन्नीस सौ छियासी का एक्ट था, 1986 का एक एक्ट था कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट, उसी को रिप्लेस करेगा। To strengthen consumer right and redressal of complaint regarding defect in goods and deficiency in services. तो इसमें गुड्स और सर्विसेज दोनों को शामिल किया गया, पहले बात ये ध्यान रखिएगा। और इस करना क्या है, मतलब कि इसका टारगेट क्या है, ये वाला नया वाला जो एक्ट आया है तब तो to strengthen consumer right, consumer right को स्ट्रेंथन करना, रिड्रेसल ऑफ कंप्लेंट, कंप्लेंट को रिड्रेसल करना मतलब कंप्लेंट पे कंप्लेंट को सुधारना जो भी है उससे रिग्रेट रिड्रेस करना, और गुड्स में डिफेक्ट हो या फिर कोई सर्विस में डिफिशियंसी हो तो आप कंप्लेंट को रिड्रेस करना इसका काम है। कंज्यूमर राइट को स्ट्रेंथन करना। कंज्यूमर का डिफिनीशन इसमें बताया गया, पहले वाले में कंज्यूमर को डिफाइन नहीं किया गया था। तो कंज्यूमर को डिफिनीशन यहाँ पे बताया कि जो फाइनली यूज करता है ऑब्जेक्ट को, मतलब कि यदि आप बेचने के पर्पस लिए तब आप कंज्यूमर नहीं है, लेकिन यदि यूज करने के पर्पस लिए हैं तब आप कंज्यूमर। तो कंज्यूमर उस पर्सन को बोला गया है जो गुड, गुड या सर्विस को यूज करता है, ठीक है, जो सामान को या फिर सेवा का उपयोग करता है, उसको बेचने के पर्पस से नहीं लिया है, ठीक है, तो उसको कंज्यूमर यहाँ पे बोला गया है। और इसमें जो है ट्रांजेक्शन थ्रू ऑल मोड, मतलब सारे मोड से किसी भी तरह से आप ट्रांजेक्शन करें, जैसे आप सामान खरीदे तो आप कैश में दें या फिर ऑनलाइन पेमेंट करें, नेट बैंकिंग करें, डेबिट कार्ड से, क्रेडिट कार्ड से, किसी भी तरीके से दें तो भी वैलिड होगा, ठीक है। पहले वाले में क्या था कि सिर्फ कैश से खरीदें, क्योंकि उस समय इस तरह का कोई चर्चा था नहीं कि डेबिट कार्ड से भी पेमेंट किया जा सकता है, ठीक है, तो उसको मॉडिफाई किया गया आज के ज़माने से, ऐसा बोल सकते हैं। कंज्यूमर का राइट क्या क्या है, तो कंज्यूमर को पाँच छः राइट मिला है, क्या क्या है, तो right to be protected against hazardous goods and services. तो कंज्यूमर का राइट है कि right to be protected against hazardous goods, यानी कि खतरनाक सामान, हानिकारक सामान से से प्रोटेक्ट होना। Right to be informed about quality price, किसी भी सब्सटेंस के प्राइस या क्वालिटी से, क्वालिटी के बारे में इंफॉर्मेशन पाने का अधिकार है। Right to assured of varieties at competitive price, मतलब कि उस प्राइस पे और और दूसरे वैरायटी का कौन कौन है, है ना। मान लीजिए कोई सामान खरीदने जाना है तो दूसरे वैरायटी का सामान क्या है और उसका क्या प्राइस है। Right to heard and seek redressal, तो कंज्यूमर को सुना जाए और उसका जो भी क्या बोलते हैं प्रॉब्लम उसका समाधान किया जाए। और right to consumer awareness, consumer को अवेयर किया जाए, तो ये सब कंज्यूमर का राइट है। नेक्स्ट है डिलिमिटेशन कमीशन। डिलिमिटेशन कमीशन का काम क्या होता है, जैसे लोकसभा और राज्यसभा का जब इलेक्शन होता है, सॉरी लोकसभा और विधानसभा का जब इलेक्शन होता है, एमएलए का जो इलेक्शन होता है, उसमें बाउंड्री डिमार्केट करना, मतलब कौन कौन से विधानसभा में आएगा, कौन सा गांव कौन विधानसभा में जाएगा, कौन सा शहर कौन से विधानसभा में जाएगा या कौन से लोकसभा में जाएगा, इसको देखना डिलिमिटेशन कमीशन का काम है। तो आर्टिकल 82 में मेंशन किया गया है, आर्टिकल 82 में बोला गया था कि जब भी लोकसभा, जब भी सेंसस होगा, जब भी सेंसस किया जाएगा उसके बाद लोकसभा के बाउंड्री डिमार्केट करने के लिए आर्टिकल 82 में बोला गया है कि लोकसभा के बाउंड्री डिमार्केट करने के लिए डिलिमिटेशन कमीशन बनाया जाएगा। और यही चीज़ आर्टिकल 170 में बोला गया है राज्यसभा, सॉरी विधानसभा के लिए, एमएलए के लिए, ठीक है, कि जब भी सेंसस होगा तब एक नया डिलिमिटेशन कमीशन सेटअप किया जाएगा, ठीक है। डिलिमिटेशन कमीशन एक परमानेंट बॉडी नहीं होता है क्योंकि इसका काम है बाउंड्री डिमार्केट करना, उसके बाद बंद हो जाता है। इसमें चार मेंबर होते हैं और इसको सॉरी इसमें तीन मेंबर होते हैं, इसको अभी तक चार बार सेटअप किया गया है। कब कब सेटअप किया है? तो 1952, 62, 72 और 2002। तो याद रखिएगा आज़ादी के बाद लगातार तीन बार, उन्नीस सौ बावन, बासठ, बहत्तर और उसके बाद फिर 2002 में इसको सेटअप किया गया, ठीक है। एटी फोर्थ अमेंडमेंट एक्ट आया था 2002 में, एटी फोर्थ अमेंडमेंट एक्ट आया था जिसमें बोला गया था कि 2026 तक कोई डिलिमिटेशन कमीशन नहीं होगा। तो देखिए यहाँ पे क्या बोला गया, 2026 तक डिलिमिटेशन कमीशन नहीं होगा, ठीक है। तो 2031 में जब जनगणना होगा तब जाकर डिलिमिटेशन कमीशन बनाया जाएगा, यानी कि नया वाला इलेक्शन कब होगा? तो 2034 में जो इलेक्शन होगा, 2034 में जो इलेक्शन होगा नए वाले सेंसस से होगा, ठीक है। तो नया जो डिलिमिटेशन कमीशन बनेगा मतलब 2034 के इलेक्शन तक, यानी कि दो हज़ार टू थाउजेंड ट्वेंटी नाइन का जो इलेक्शन होगा अभी वाला पैटर्न पे ही चलेगा। 2034 में जो इलेक्शन होगा वो नए पैटर्न पे होगा, ठीक है। मतलब उसके लिए नया बाउंड्री डिमार्केट किया जाएगा, ठीक है। तो एटी फोर्थ अमेंडमेंट एक्ट के तहत ये बोला गया कि 2002 तक कोई भी डिलिमिटेशन कमीशन सेटअप नहीं होगा, ठीक है। अभी जो हम लोग हैं मतलब 2026 तक ऐसा बोला गया, 2002 में बोल दिया कि 2026 तक ऐसा कोई डिलिमिटेशन कमीशन सेटअप नहीं होगा। अभी जो बाउंड्री डिमार्केट किया गया है लोकसभा में उन्नीस सौ इकहत्तर के आधार पर, उन्नीस सौ इकहत्तर के सेंसस के आधार पर लोकसभा में बाउंड्री का डिमार्केशन है। वहीं विधानसभा में देखा जाए तो 2001 के सेंसस के आधार पर है। तो याद रखिएगा <coughs> लोकसभा में उन्नीस सौ इकहत्तर के सेंसस के आधार पर बाउंड्री बनाया गया है लोकसभा का, तो और 2001 में स्टेट में जो विधानसभा का बाउंड्री है 2001 के सेंसस के आधार पर बनाया गया है, ठीक है। तीन मेंबर होते हैं डिलिमिटेशन कमीशन में, कौन कौन? तो या तो सुप्रीम कोर्ट के अभी के जस्टिस या फिर रिटायर्ड जस्टिस, यानी सुप्रीम कोर्ट के एक जज होते हैं, वो चेयरमैन होते हैं डिलिमिटेशन कमीशन के, और जो मुख्य चुनाव आयुक्त थे देश के वो उसके सदस्य होते हैं, और राज्य के जो मुख्य चुनाव आयुक्त थे वो भी इसके सदस्य होते हैं। तो यानी इसमें तीन मेंबर होते हैं। काफ़ी पावरफुल बॉडी है, इसको सिविल कोर्ट का पावर दिया जाता है और इसका जो डिसीजन होता है उसको कोई भी चेंज नहीं कर सकता, मतलब कोर्ट में आप चैलेंज नहीं कर सकते हैं, विधानसभा लोकसभा चेंज नहीं कर सकते, इसका जो डिसीजन होता है यही फुल एंड फाइनल होता है, ठीक है। नेक्स्ट न्यूज यहाँ पे ड्रैकोनिया कम्बोडियाना के बारे में, एक पेड़ है, ठीक है, ड्रैकोनिया कम्बोडियाना एक पेड़ का नाम है, ड्रैगन ट्री है, और ये कहाँ उगाया जाता है? तो करबी एंगलोंग एरिया है असम का, करबी एंगलोंग एक जिला का नाम है असम का, वहाँ का डोंगका सारपा एक जगह का नाम है, डी ओ एन जी के, ठीक है, D O N G, D O N G K A, ठीक है, S A R P E, इस एरिया में उगाया जाता है असम के करबी एंगलोंग डिस्ट्रिक्ट में। पहली बार इंडिया में कोई एक ड्रैगन ट्री को देखा गया है, ठीक है। तो ड्रैगन ट्री को पहली बार इंडिया में देखा गया। एक्चुअली इसका यूज क्या होता है, ड्रैगन ट्री इसको क्यों बोलते हैं कि इसको काटने पे लाल रह का, लाल कलर का एक लिक्विड निकलता है, गाढ़ा लिक्विड निकलता है, ठीक है। तो इसका यूज मेडिसिनल प्लांट के रूप में यूज करते हैं और इसको ऑर्नामेंटल ट्री भी बोला जाता है। एक मेजर सोर्स है ड्रैगन ब्लड का। ड्रैगन ब्लड क्या होता है, तो चाइना में एक वहाँ का ट्रेडिशनल मेडिसिन है, ठीक है, काफ़ी वहाँ का प्रीसियस है, काफ़ी महंगा ट्रेडिशनल मेडिसिन है जो इससे निकलता है। तो ये मेडिसिनल प्लांट है ड्रैकोनिया कम्बोडियाना। इंडिया में पहली बार ऐसा कोई पेड़ पाया गया, कहाँ, तो असम में पाया गया, ठीक है। नेक्स्ट है finance industry development council. Finance industry development council इसका क्या काम है, तो रिप्रेजेंट करता है एनबीएफसी को। एनबीएफसी यानी कि नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कॉर्पोरेशन। तो एनबीएफसी का एक ग्रुप है, ऐसा बोल सकते हैं कि एनबीएफसी का एक एसोसिएशन है फाइनेंस इंडस्ट्री डेवलपमेंट काउंसिल। ये दो हज़ार में, दो हज़ार चार में सेटअप किया गया था, मुंबई में सेटअप किया था 2004 में। ये आरबीआई के साथ रजिस्टर्ड है। एनबीएफसी और आरबीआई के बीच में ब्रिज का काम करता है और provide protection to the depositor. तो एनबीएफसी में जो भी पैसा जमा करते हैं उनको एक प्रोटेक्शन ये प्रोवाइड करता है। ये वाला जो ऑर्गेनाइजेशन है FIDC, financial influence financial industry development council. Jatan software के बारे में पढ़ना है तो वर्चुअल म्यूजियम बिल्डर है। जतन सॉफ्टवेयर क्या करता है, तो वर्चुअल म्यूजियम को बिल्ड करता है, मतलब हर एक म्यूजियम को डिजिटली बनाता है ताकि लोग घर बैठे उस म्यूजियम को घूम सके, ठीक है। Digital collection of management system for Indian museum, ठीक है। अभी तक इसमें 10 म्यूजियम को शामिल किया गया, मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर के द्वारा इसको लागू किया गया। तो जतन सॉफ्टवेयर के बारे में आप पढ़ें। मोजाइक मिशन क्या है, इसका फुल फॉर्म होता है multi disciplinary drifting observatory for the study of Arctic climate. तो इससे क्या पता चलता है कि आर्कटिक क्लाइमेट को पढ़ने के लिए, ठीक है, डिफरेंट ऑब्जर्वेटरी का एक ग्रुप है, ठीक है। तो इसका काम क्या है, to take closest look over the Arctic, gather data about sea ice, atmosphere, ocean, take a closer look at the impact of global warming, ठीक है। मोजाइक मिशन का क्या क्या टारगेट है, तो सी डाटा को कवर करना, आइस के बारे में कवर करना, वहाँ का एटमॉस्फेयर के बारे में कवर करना, ठीक है, ग्लोबल वार्मिंग का क्या इंपैक्ट हो रहा है आर्कटिक पे उसके बारे में कवर करना, मोजाइक मिशन कर कर। तो इंडिया जो है वहाँ इसमें मोजाइक मिशन में 19 कंट्रीज है जिसमें इंडिया नहीं है, याद रखिएगा मोजाइक मिशन में इंडिया नहीं है। Led by Alfred Wegener institute, एक इंस्टीट्यूट का नाम है अल्फ्रेड वेगनर इंस्टीट्यूट, उसी के द्वारा इसको लेड किया जा रहा है, मतलब कि उसका लीडर वही है, ठीक है। और इस पर दो तीन संस्था है, Alfred Wegener institute, Helmholtz centre for polar and marine research जो जर्मनी का है, ठीक है। तो ये दो संस्था मिलकर के इसको किया जा रहा है। इंडिया की तरफ अंटार्कटिका में क्या क्या है, तो इंडिया जो एक 1959 का एक अंटार्कटिका ट्रीटी है, इंडिया उसको रेटिफाई किया 1983 में। रेटिफाई मतलब कि यहाँ के पार्लियामेंट में उसको पास करवाया गया। और ये programme, programme began under the national centre for polar and ocean research centre Goa. Goa में एक इंस्टीट्यूट है जिसका नाम है national centre for polar and ocean research, ठीक है। National centre for polar and ocean research कहाँ है, गोवा में है। उसी के तहत इस प्रोग्राम को चालू किया गया। ये मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंसेज के अंदर आता है, इंस्टीट्यूट जो है मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंसेज के अंदर आता है। ये जो अंटार्कटिका ट्रीटी है, अंटार्कटिका ट्रीटी है 60 डिग्री से साउथ की तरफ डील करता है, ठीक है। 60 डिग्री से साउथ की तरफ डील करता है, मतलब 60 डिग्री लैटिट्यूड है उसे नीचे वाले के लिए ये ट्रीटी है।
सिक्सटी डिग्री से नाइन्टी डिग्री मतलब पोल तक, कहने का मतलब यही है। Prohibit nuclear explosion, radio activity active disposal, यहाँ पे न्यूक्लियर एक्सप्लोजन को प्रोहिबिट किया गया है, रेडियो एक्टिव को रेडियो एक्टिव डिस्पोजल को मना किया गया। ऐसा नहीं है कि आप रेडियो एक्टिव मेटल का जो वेस्ट निकलता है आप जाकर वहाँ डिस्पोज कर दीजिएगा। इंडिया की तरफ से तीन वहाँ पे खोला गया है ऑब्जर्वेटरी, एक का नाम है दक्षिण गंगोत्री जो अब बंद हो चुका है, और अभी चालू कौन कौन है तो मैत्री जो 1989 में और भारती 2012 में, ठीक है। तो आर्कटिक में इंडिया की तरफ से दो ऑब्जर्वेटरी अभी काम कर रहा है, तीन ऑब्जर्वेटरी टोटल खोला गया है। Arctic treaty, sorry Antarctica treaty है 1959 का, 1983 में इंडिया उसको रेटिफाई किया था। और कौन संस्था काम करता है उसमें, तो national centre of polar and ocean research Goa में है, जो मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंसेज के अंदर आता है, ठीक है। सर्वाइवल इंटरनेशनल के बारे में पढ़ते हैं तो global movement of tribal people right, तो क्या कह रहा है कि सर्वाइवल इंटरनेशनल जो है ये ट्राइबल पीपल के लिए वर्क करता है। 1969 में फॉर्मेशन हुआ था और इसका मेन काम है ट्राइबल लोगों को रिप्रेजेंट करता है, ट्राइबल लोगों के डेवलपमेंट के बारे में सोचता है। एनजीओ दर्पण क्या है, एनजीओ दर्पण जो है पहले नीति, पहले प्लानिंग कमीशन के अंदर आता था, अब नीति आयोग का एक इनिशिएटिव है, रेगुलेटेड बाय नीति आयोग, ठीक है। पहले प्लानिंग कमीशन था। इस पोर्टल में क्या होता है, तो portal enable NGO to enrol centrally, तो इसमें क्या करते हैं एनजीओ अपने आप जा अपने मतलब एनजीओ खुद को इनरोल कर सकते हैं, ठीक है, और अपना इन्फॉर्मेशन सेंटर तक पहुंचा सकते हैं। तो इससे क्या होगा, मतलब कि ज़्यादा लोगों तक पहुंच होगा, ठीक है। मतलब कि एनजीओ जितना भी एनजीओ इंडिया में है सबका एक सेंट्रल डाटाबेस बनाया गया है जो नीति आयोग के तहत है, रेगुलेट किया जाता है। इससे क्या होगा, बेटर ट्रांसपेरेंसी आएगा, एफिशिएंसी बढ़ेगा, अकाउंटेबिलिटी बढ़ेगा। ये पीएमओ के द्वारा स्टार्ट किया गया था, ठीक है, लेकिन पहले प्लानिंग कमीशन के तहत मेंटेन किया जाता था, लेकिन अब नीति आयोग करता है। पंच मिशन के बारे में पढ़ते हैं, P U N C H, punch mission क्या है, तो नासा का मिशन है, इसका फुल फॉर्म होता है polarimeter to unify the corona and heliosphere. तो ये सन से रिलेटेड मिशन है, पंच मिशन सन से रिलेटेड है, सूर्य से रिलेटेड है, ठीक है। इसमें क्या है, तो चार सैटेलाइट का जो है कलेक्शन है, ठीक है, और ये पढ़ेगा कि सन का कोरोना जो है किस तरीके से वर्क करता है और हेलियोस्फीयर से क्या उसका रिलेशन है, ठीक है। तो इस सन के कोरोना को पढ़ेगा और हेलियोस्फीयर के बारे में पढ़ेगा, ठीक है। एक्सीड सेट क्या है, E X S double E D S A T, exceed sat क्या है, एक्सीड सेट वन, तो क्यूबसेट मिशन है by Indian private space company, एक इंडिया का प्राइवेट स्पेस कंपनी है, जैसे आप स्पेसएक्स के बारे में सुने होंगे। स्पेसएक्स क्या है, तो यूएसए का प्राइवेट कंपनी है, नासा के काउंटर पार्ट के रूप में वो काम करता है, ठीक है। लेकिन ये इसरो के काउंटर पार्ट नहीं बोल सकते क्योंकि काफ़ी छोटा है इसरो के सामने अभी। तो एक्सीड सेट क्या है, तो एक क्यूबसेट मिशन है इंडियन प्राइवेट स्पेस ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा, और ये क्या करेगा, तो जो रेडियो ऑपरेटर है कंट्री में उसके लिए बेटर फैसिलिटी प्रोवाइड करेगा। एक्सीड सेट वन क्या करेगा, तो जो कंट्री में रेडियो ऑपरेटर है, ठीक है, उनको ये काफ़ी अच्छा मतलब कि सर्विस प्रोवाइड करेगा। एक्सीड सेट वन उनको टारगेट करके बनाया गया है। नेक्स्ट है गया मिशन, जी ए आई ए, ठीक है।
इसका फुल फॉर्म होता है global astrometric interferometer for astrophysics, ठीक है। यूरोपियन स्पेस एजेंसी का मिशन है और इसका काम क्या है तो थ्री डी मैप बनाना पूरे गैलेक्सी का, जो हमारा गैलेक्सी है मिल्की वे, उसका थ्री डी मैप बनाना इसका काम है गया मिशन के अंदर, जी ए आई ए मिशन के अंदर। होप मिशन क्या है तो United space sorry U A E का ये मिशन है, दुबई का जहाँ का है, यूनाइटेड अरब एमिरेट का मिशन है। और एक अनमैंड प्रोब भेजना है मार्स पे, ठीक है। मार्स पे 2021 में एक अनमैंड मिशन है यूएई का होप मिशन। स्ट्राइड क्या है तो scheme for trans disciplinary research for India developing economy. STRIDE का फुल फॉर्म होता है scheme for trans disciplinary research for India developing economy. ये यूजीसी के तहत आता है, एमएचआरडी यानी कि ministry of human resource development के अंदर आता है। इसका टारगेट क्या है तो to young to identify young talent, strengthen research culture, India में रिसर्च कल्चर को बढ़ाना, build capacity, promote innovation and support transdisciplinary research, ठीक है। ट्रांस डिसिप्लिनरी मतलब कि दूसरे सब्जेक्ट का भी रिसर्च कोई कर सके। कहने का मतलब यह है कि जैसे आप किसी दूसरे डिसिप्लिन के आप दूसरे डिसिप्लिन में रिसर्च करना चाहते हैं। Research for India developing economy and national development, to fund multi institutional network high impact research project in humanities and human sciences. तो मेनली इसमें ह्यूमैनिटीज और ह्यूमन साइंसेज में रिसर्च पे जोर दिया जा रहा है। To support the research project that are socially relevant, ऐसा रिसर्च प्रोजेक्ट को सपोर्ट करें जो सोशली रिलेवेंट हो, लोकली नीडेड हो, ठीक है, नेशनली इंपॉर्टेंट हो या ग्लोबली सिग्निफिकेंट हो, ग्लोबल लेवल पे भी सिग्निफिकेंट हो। नेक्स्ट यहाँ करतारपुर कॉरिडोर के बारे में है। तो काफ़ी फेमस रहा था, इंडिया और पाकिस्तान के बीच में कॉरिडोर बनाया गया। इंडिया की तरफ से डेरा बाबा नानक जगह है गुरदासपुर में, और इधर ननकाना साहिब है, ठीक है, जो पंजाब के नरोवाल डिस्ट्रिक्ट में है। तो गुरुद्वारा दरबार साहिब जिसको ननकाना साहिब भी बोला जाता है, इन नरवाल डिस्ट्रिक्ट ऑफ पा-, पाकिस्तानी पंजाब है ना, पाकिस्तानी पंजाब के नरवाल डिस्ट्रिक्ट में, और इधर गुरदासपुर में आता है, इंडियन पंजाब के गुरदासपुर में डेरा बाबा नानक है, दोनों को जोड़ता है, तो इसको बोलते हैं करतारपुर कॉरिडोर। ये कब बनाया गया तो 2019 में बनाया, चालू किया गया, 12 नवंबर 2019 को चालू किया गया। और इस कौन से ओकेजन पर, तो गुरु गोविंद सिंह का प-, पाँच सौ पचासवां बर्थ एनिवर्सरी था। गुरु गोविंद सिंह सिखों के प्रथम गुरु हैं, ठीक है। इसके तहत क्या होगा तो वीज़ा फ्री ट्रेवल किया जाएगा इंडियन के द्वारा पाकिस्तान में, वीज़ा कोई लेना, कोई वीज़ा नहीं लेना होगा। इंडिया तो कौन कौन एलिजिबल हो गए, तो जिसके पास इंडियन पासपोर्ट हो PLUS ओसीआई कार्ड हो, मतलब कि या तो इंडियन पासपोर्ट होना चाहिए या फिर ओसीआई कार्ड होना चाहिए, तब जा करके एंट्री मिलेगा पाकिस्तान के अंदर, वीज़ा फ्री एंट्री मिलेगा। उसके पास बस पासपोर्ट होना चाहिए और ओसीआई कार्ड होना चाहिए। ओसीआई कार्ड मतलब overseas citizen of India. OCI क्या होता है, पीआईओ क्या होता है, सिटीजनशिप से रिलेटेड एक पॉलिटी वाले रिवीजन में वीडियो है, वहाँ पे आप जाके देख सकते हैं, ठीक है। और ये जो एंट्री मिलेगा पाकिस्तान के अंदर वो डेली बेसिस पे मिलेगा, ठीक है। अब पूरे साल मिलेगा, ऐसा नहीं है कि कोई लिमिटेड पीरियड में मिलेगा, पूरे साल मिलेगा, डेली बेसिस पे मिलेगा।
जिसके पास इंडियन पासपोर्ट है या ओसीआई कार्ड हो, करतारपुर कॉरिडोर के अंदर ही बोला गया, ठीक है। पाँच सौ पचासवीं बर्थ एनिवर्सरी बारह नवंबर दो हज़ार उन्नीस को। इसके पहले क्या होता था कि मात्र ये जो कॉरिडोर है लगभग डेढ़ से दो किलोमीटर लंबा है, मतलब तो इंडिया के साइड से गुरुद्वारा दिखता था, है ना, गुरुद्वारा जो इंडिया के साइड से दिखाई देता था। तो यहाँ पे इंडिया की तरफ से एक ऊंचा एक प्लेटफॉर्म बना दिया गया था जहाँ पे चढ़ के लोग देखते थे, मतलब दूरबीन लगा करके, है ना, बाइनोकुलर जो होता है उसे लोग देखते थे क्लियरली। तो इधर बहुत बड़ा बड़ा घास उग जाता था, जैसे कभी कभी प्रॉब्लम होता था देखने में। तो जो यहाँ वाला जो गुरुद्वारा, जो पाकिस्तान के जो गुरुद्वारा वाले में थे, मेंटेन करने वाले जो समिति था गुरुद्वारा का, इस घाट घास को टाइम टाइम पे कटवा दिया जाता था। मतलब कि कॉरिडोर नहीं था, फिर भी लोग जो है काफ़ी सहयोग से यहाँ पे देख पाते थे, क्योंकि गुरुद्वारा वाला जो कमेटी है इस घास को कटवा देता था, तो इंडिया के तरफ से कुछ हाइट पे चढ़ करके इसको देखा जा सकता था इस गुरुद्वारा को, ठीक है। तो पहले इस तरीके से विजिट होता था, तो इसको अब इस करतारपुर कॉरिडोर बनाया गया। तो इसके साथ हमारा जुलाई महीने का ये करंट का रिवीजन है। ये वीडियो यहाँ पे समाप्त हुआ। यदि पसंद आए तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।